हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग एक मिड कैप स्टॉक के बारे में जानने वाले हैं। इस कंपनी को पिक करने का एक खास बात यह है फ्रेंड्स कि आजकल ये बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रही है पिछले कुछ क्वार्टर से। जैसा कि अगर इसका मार्केट कैप देखा जाए अभी तो 21,277.73 करोड़ का चल रहा है फ्रेंड। कंपनी के आपको सबसे पहले कुछ डाटा दिखाता हूँ, आपको इससे अंदाजा लगेगा कि किस तरह की ये कंपनी है। देख सकते हैं पिछले तीन सालों से कंपनी ने आरओई को, रिटर्न ऑन एसेट बोला जाता है इसको, उसको मेंटेन किया है 10.75% पे। इसके साथ आरओई को 58.04% पे मेंटेन करते आ रहा है और आरओसीई को भी 43.79% पे मेंटेन करते आ रहा है पिछले तीन सालों से। तो कमाल का डाटा दिखा रहा है फ्रेंड्स यहाँ पे। आइए एक नजर इसके प्रीवियस डाटा के ऊपर भी देख लेते हैं किस तरह से ये परफॉर्मेंस दिखाते आ रहा है पिछले कुछ सालों से। नेट प्रॉफिट यहाँ पे मार्च 2017 में 337.61 करोड़ का जनरेट किया था। मार्च 2018 में 549.10 करोड़ का हो गया है। मार्च 2019 में 486.92 करोड़ का जनरेट किया है, थोड़ा सा यहाँ पे डाउन हुआ है, लेकिन मार्च 2020 में फिर से कम करते हुए 536.71 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है इसने। और मार्च 2021 में देख सकते हैं 1067.55 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि पिछले साल से कंपेयर किया जाए तो ऑलमोस्ट डबल हो चुका है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं पिछले कुछ सालों से भी इसका परफॉर्मेंस काफी लाजवाब चल रहा है। अब जरा इसके पैरामीटर्स के ऊपर भी नजर डाल लेते हैं हम लोग। नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पे 32.31 करोड़ के हैं, पीई रेशियो 15.53 पे है और PB ratio 8.73, face value rupees five पे चल रहा है अभी। डिविडेंड यील्ड यहाँ पे 3.29% का देता है ये। बुक वैल्यू यहाँ पे 74.90 रुपीज पे चल रहा है फ्रेंड्स। ऑपरेटिंग रेवेन्यू काफी अच्छा है इसके पास अभी 2585.44 करोड़ का दिखाया जा रहा है यहाँ पे। और अर्निंग पर शेयर यहाँ पे 42.39 रुपीज पे चल रहा है। सेल्स ग्रोथ अभी 15.46% पे और आरओई 71.83% का दिखाया जा रहा है। आरओसीई हो गया आपका 38.35% पे और प्रॉफिट ग्रोथ भी देख सकते हो ऑलमोस्ट 100% के अप्रॉक्स में 98.91% दिखाया जा रहा है यहाँ पे। अब आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स कि कौन सी ऐसी कंपनी है जो इतने अच्छे डाटा को शो कर रही है हमें। तो चलिए उसके बिजनेस एरियाज के बारे में भी जान लेते हैं हम लोग, तो उसका आपको ज्यादा आइडिया लगेगा कि किस फील्ड से ये कंपनी बिलोंग करती है। तो एक्चुअली फ्रेंड्स ये financial सेक्टर से बिलोंग करती है। देखा जाए तो अपने रिटेल कस्टमर्स को ये wide range of products and services provide करती है, जिसको इक्विटी से आ गया, डेरिवेटिव्स हो गया, रिसर्च हो गया, और इसके अलावा वेरियस थर्ड पार्टी प्रोडक्ट्स को ये डिस्ट्रीब्यूट भी करती है, जैसे कि म्यूचुअल फंड्स हो गया, जैसे कि इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हो गया, fixed deposit, loans, tax services and pension products को ये डिस्ट्रीब्यूट करती है रिटेल कस्टमर्स को। तो आपको अंदाजा लग गया होगा कि इस फील्ड में ये कंपनी आ रही है। इसके अलावा ये डोमेस्टिक हो गया या फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हो गया, उनको भी ये प्रोवाइड करती है ब्रोकरेज सर्विसेज हो गया या कॉर्पोरेट एसेट्स हो गया या इक्विटी रिसर्च को। इसके अलावा ये इक्विटी कैपिटल मार्केट सर्विसेज और अदर financial एडवाइजरी सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है अपने कॉर्पोरेट क्लाइंट्स को हो गया या गवर्नमेंट को हो गया या financial स्पॉन्सर्स को। तो चलिए जान लेते हैं इस कंपनी का नाम क्या है। सो फ्रेंड्स ये company ICICI brokerage services limited हुआ करता था। 9 मार्च 1995 को इसकी शुरुआत हुई थी मुंबई में, लेकिन 2007 में इस कंपनी का नाम बदल के ICICI securities लिमिटेड रख दिया गया है। चलिए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं हम लोग कौन कौन से इसने माइलस्टोन्स क्रिएट किए अभी तक। जैसे कि 2000 में देख सकते हैं इसने आईसीआईसीआई डायरेक्ट को लॉन्च किया था। दो में ऑनलाइन म्यूचुअल फंड प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया था। फिर इसके बाद 2002 में इसने लॉन्च किया था डेरिवेटिव्स को हो गया, डायरेक्ट लिंक हो गया and buy today and sell tomorrow. 2003 में आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने अपने प्लेटफॉर्म पे गवर्नमेंट ऑफ इंडियन बॉन्ड्स को लॉन्च किया था और 2005 में इसने आईसीआईसीआई डायरेक्ट के ब्रांचेस को एक्सपेंड किया है। 2006 में इसने लॉन्च किया था distribution of health and life insurance products को। 2007 में इसने ओवरसीज ट्रेडिंग सर्विसेज को भी लॉन्च कर दिया था। 2008 में फिर से लॉन्च किया इसने ऑन द मूव हो गया, ये वेबसाइट एक तरह का है जो कि एक एक्टिव ट्रेडर सर्विसेज प्रोवाइड करता था और, और ऑनलाइन इंश्योरेंस प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन करता था। 2009 में इसने ऑनलाइन करेंसी डेरिवेटिव्स का लॉन्च किया था और इसके साथ प्राइवेट वेल्थ मैनेजमेंट सर्विसेज को भी लॉन्च किया। 2010 में आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने लॉन्च किया था ICICI centre for financial learning. 2013 में इसने आईसीआईसीआई डायरेक्ट पर लॉन्च किया था inflation indexed national saving securities को, जो कि क्यूमुलेटिव हो गया, ई वोटिंग फैसिलिटीज हो गया या इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी सर्विसेज को प्रोवाइड करता था और इसके साथ फ्लेक्सी कैश फैसिलिटीज को भी प्रोवाइड करता था। और 2015 में फिर से आईसीआईसीआई डायरेक्ट के ऊपर इसने इंस्टेंट अकाउंट फैसिलिटीज को लॉन्च किया है, ट्रैक एंड एक्ट को भी लॉन्च किया जो कि एक रोबो एडवाइजरी प्लेटफॉर्म था, और बुलेट ट्रेड फैसिलिटी भी लॉन्च किया आईसीआईसीआई डायरेक्ट के ऊपर। और 2017 में इसने वन क्लिक इन्वेस्टमेंट को लॉन्च किया था जो कि इन्वेस्टमेंट इन म्यूचुअल फंड के लिए किया गया था आईसीआईसीआई डायरेक्ट के ऊपर। अगर देखा जाए तो इस कंपनी ने काफी ज्यादा अवार्ड्स अपने नाम रख रखे हैं फ्रेंड्स। चलिए उनके बारे में भी थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। 2004 में आईसीआईसीआई डायरेक्ट को Outlook Money best e brokerage award से नवाजित किया गया था। 2007 में देखा जाए तो सीएनबीसी अवार्ड कंज्यूमर अवार्ड 2007 को इसको मिल चुका है, जो कि इसके बेहतरीन फाइनेंशियल एडवाइजरी सर्विसेज के लिए मिला था। और 2008 में फिर से इसको बेस्ट ई ब्रोकरेज अवार्ड दिया गया था। फिर इस कंपनी के पास best in category financial services का भी अवार्ड है इसके पास, जो कि इसको दो बार मिल चुका है 2009 और 2011 में। और इस कंपनी को Money Today FPCIL stock broker of the year का अवार्ड भी मिल चुका है, जो कि 2012 2013 में मिला था। 2014-15 के QTI CNBC TV 18 financial advisory award के दौरान इसको best performing national financial adviser का अवार्ड मिल चुका है इस कंपनी को। 2017 में भी इस आईसीआईसीआई डायरेक्ट को मिल चुका है अवार्ड, देख सकते हैं बेस्ट रिटेल ब्रोकर का अवार्ड मिल चुका है। और 2017 में इस कंपनी को सस्टेनेबल एजुकेशन स्ट्रेटेजी के लिए अवार्ड दिया गया था, जो कि रिस्पॉन्सिबल बिजनेस अवार्ड में मिला था इसको। और उसी साल कंपनी को फ्रेंचाइजियर ऑफ द ईयर के अवार्ड भी मिल चुका है फाइनेंशियल सर्विसेज के लिए। तो चलिए आपको इसका शेयर परफॉर्मेंस दिखाते हैं किस तरह से इसका शेयर परफॉर्म कर रहा है अभी। फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे वीडियो के कंटेंट को पसंद करते हैं तो कृपया करके उसको लाइक करके मुझे इंडिकेशन दीजिए, जिससे मैं समझ सकूं कि आपको मेरे कंटेंट पसंद आते हैं। एक छोटा सा लाइक बटन दाबने में आपको कुछ ही सेकंड लगेंगे फ्रेंड्स, तो जल्दी से लाइक बटन दबा दीजिए फ्रेंड्स। जैसे कि देख सकते हैं अभी इसका price six fifty three point five five rupees के अप्रॉक्स में चल रहा है फ्रेंड्स। ये लाइव मार्केट में रिकॉर्डिंग हो रहा है फ्रेंड्स, तो प्राइस फ्लक्चुएट होते रहेंगे यहाँ पे। आज का डे का रेंज देखा है तो six thirty nine point eight five rupees से लेके six fifty nine point eight five rupees के बीच में मूव कर रहा था। बात करें इसके फिफ्टी टू वीक हाई लो की तो three seventy six point nine zero rupees का इसने लो बनाया था और 896.05 रुपीस का इसने हाई बनाया है। और वॉल्यूम यहाँ पे थ्री लाख थर्टी वन के अप्रॉक्स में दिखाया जा रहा है। चलिए इसका क्वार्टरली परफॉर्मेंस देखते हैं हम लोग। दिसंबर 2020 में इसने 620 का सेल्स जनरेट किया है और 267 का नेट प्रॉफिट यहाँ पे हुआ है। मार्च 21 में यहाँ पे 739 का सेल्स जनरेट किया है इसने और यहाँ पे नेट प्रॉफिट 329 करोड़ का जनरेट किया था। जून में 745 का सेल्स हुआ और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 310 करोड़ का जनरेट हुआ है। सितंबर सितंबर 21 में देखा जाए तो 856 का सेल्स जनरेट किया है इसने और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 351 करोड़ का हुआ है। और दिसंबर 2021 Q3 रिज़ल्ट में देखा जाए तो 941 का सेल्स जनरेट किया है फ्रेंड्स और नेट प्रॉफिट भी यहाँ अच्छा खासा इंक्रीमेंट हुआ है, 380 करोड़ का जनरेट किया है इसने। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, इसका क्वार्टरली परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन चल रहा है अभी। तो चलिए इसके प्राइस चार्ट को भी हम लोग देख लेते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक साल पहले ये इसका प्राइस थ्री नाइनटी एट रुपीज के अप्रॉक्स में था और इसका प्राइस में काफी भयंकर तेजी देखने को मिली है। लेकिन पिछले एक महीने से देखा जाए तो इसका प्राइस में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल रहा है और ये करेक्ट होकर आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट सिक्स थर्टी टू रुपीज के अप्रॉक्स में पहुंच चुका था। लेकिन इसका प्राइस का परफॉर्मेंस इसके फंडामेंटल पे नहीं पड़ने वाला है फ्रेंड्स, क्योंकि इसका फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। जैसा कि आप भी जान रहे हैं फ्रेंड्स, ये प्राइस में फ्लक्चुएशन क्यों आया है, क्योंकि रशिया और यूक्रेन में जो क्राइसिस चल रही है उसकी वजह से प्राइस डाउन हुए हैं। तो फंडामेंटली काफी स्ट्रॉन्ग है कंपनी फ्रेंड्स, तो बहुत जल्दी बाउंस बैक करेगी। और उसका उदाहरण आप यहाँ देख भी सकते हैं कि आज ही के दिन देखा जाए तो ऑलमोस्ट 3.23% का इसमें इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। तो आने वाले समय में ये इंक्रीमेंट बरकरार रहेगा, मुझे ऐसा लगता है। एक साल में इसने 58.65% का रिटर्न दे दिया है फ्रेंड्स। अगर बात करें इसको ओवरऑल परफॉर्मेंस की तो देखा है तो वन एटी एट रुपीज का इसने लो बनाया है अभी तक और 896 का इसने हाई बनाया था। और ओवरऑल रिटर्न में देखा है तो 42.02% का दे दिया इसने। और यहाँ पे 4 अप्रैल 2018 को ये लिस्ट हुआ था फ्रेंड्स 445 रुपीज के अप्रॉक्स में। यहाँ से काफी फॉल डाउन हुई हुआ अच्छा खासा, लेकिन फॉल डाउन होने के बाद इसने रिकवरी भी किया है और लॉकडाउन के समय काफी नीचे पहुंच चुका था, लेकिन वहां से इसने जो अच्छा खासा रिकवरी किया है तो देखा जाए तो अभी ऑल टाइम हाई पे ही चल रहा है फ्रेंड्स। इसका थोड़ा सा करेक्शन हुआ है लेकिन फिर से ये बाउंस बैक करेगा फ्रेंड्स। रही बात इस स्टॉक के रैंक की, तो 217 पे चल रहा है फ्रेंड्स और स्टॉक की वॉलेटिलिटी ज़्यादा हाई नहीं है, मॉडरेट ही रिस्क बोल सकते हैं, 2.41 के मल्टीपल में चल रही है। तो चलिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं हम लोग। टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग यहाँ पे 74.89% पे दिखाया जा रहा है, काफी ज्यादा अच्छा है फ्रेंड्स। म्यूचुअल फंड होल्डिंग भी दिखाया तो 3.11% पे दिखाया जा रहा है। अदर डोमेस्टिक हो गया 4.67%। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स भी काफी अच्छा है, 6.58% दिखाया जा रहा है। और रिटेल एंड अदर पार्टीज दिखाया तो 10.74%, जिसमें से रिटेल इन्वेस्टर्स हो गया आपका 7.07% और अदर पार्टीज हो गया आपका 3.67%। जैसे कि यहाँ म्यूचुअल फंड का देख सकते हैं परसेंटेज पिछले कुछ क्वार्टर में डाउन हुआ है, लेकिन एक अच्छी बात यह भी है कि यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का इंक्रीमेंट भी हुआ है यहाँ पे परसेंटेज। अगर बात करें इसके investment चेकलिस्ट की तो इंट्रिंसिक वैल्यू अभी भी करंट प्राइस से लेस है, तो अभी भी मौका है फ्रेंड्स। आरओई वर्सेस एफडी से अच्छा रिटर्न देता है ये। डिविडेंड रिटर्न भी बहुत अच्छा है इसका friends. Entry point good to consider आप कर सकते हैं अभी भी, और नो रेड फ्लैग जोन में भी आती है कंपनी, तो ये भी प्लस पॉइंट है इसके लिए। तो जैसा कि मैंने आपको बताया फ्रेंड्स, ये क्राइसिस की वजह से ये फॉल डाउन हो रहा है इसके प्राइस में, ये बहुत जल्दी बाउंस बैक करेगा फ्रेंड्स। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं इस स्टॉक को तो बेझिझक इसको स्टॉक को आप होल्ड कर सकते हैं, ये आपको फ्यूचर में बहुत ही बेहतरीन रिटर्न देगा आपको। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा।